हेलो फ्रेंड्स, मैं किरण यूपी competitionroof में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम लोग एशिया की महत्वपूर्ण नदियों के बारे में पढ़ रहे थे। एशिया की प्रमुख नदियों पर एक वीडियो दिया जा चुका है, जिनमें कुछ महत्वपूर्ण नदियाँ पढ़ाई जा चुकी हैं। अब दोस्तों, जितनी भी शेष बची हुई नदियाँ हैं एशिया की, वो हम आज इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए तो दोस्तों, बिना देर किए हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए दोस्तों, देखिए, ये देखिए आप, ये अमू दरिया और सीर दरिया, ये मैं पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ दोस्तों कि अमू दरिया और जो सीर दरिया है वो मध्य एशिया की दो प्रमुख नदियाँ हैं, ठीक है। और ये क्या है, अर्धशुष्क मरुस्थलीय क्षेत्र में बहते हुए आप देख रहे हैं, ये अराल सागर आपको नज़र आ रहा है, अराल सागर में गिरती हैं। इन नदियों के जल को रोककर जो मरुस्थलीय यहाँ का भाग है उनमें सिंचाई की व्यवस्था की गई है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए दोस्तों, ये देखिए ओब नदी के बारे में भी हम दोस्तों बता चुके हैं। ये देखिए ओब नदी, ओब नदी, ये देखिए, ये आपको दिख रही है ओब नदी। ओब नदी दोस्तों देखिए, ओब नदी जो है ये अल्टाई पर्वत से निकलकर ओब की खाड़ी में गिरती है। ऊपर देखिए ओब की खाड़ी है, दिखा देते हैं ओब की खाड़ी। ये देखिए ओब की खाड़ी, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए ये ओब की खाड़ी में गिरती है दोस्तों। तो इस नदी को याद रखिएगा, ये रूस की दूसरी सबसे लंबी नदी है, ठीक है, इसके बारे में याद रखिए। ये पश्चिमी साइबेरियाई मैदान में बहती है, जितना भी है पश्चिमी साइबेरियाई मैदान है इसमें बहती है। और ये अपने मुहाने पे क्या करती है, दलदल का निर्माण करती है। बाकी आप जानते ही हैं, ये देखिए एटिस, क्लीन कर लेते हैं दोस्तों, ये देखिए एटिस और टोबोलस्क, ठीक है दोस्तों, एटिस और टोबोलस्क और इशिम, एक नदी और है इशिम, जो कि इसकी सहायक नदियां हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये देखिए दोस्तों, आप आ जाइए दस दजला और फरात नदी पे। ये देख रहे हैं आपको दजला और फरात नदी। देखिए दोस्तों, ये इराक की, ये देख रहे हैं आप, ये इराक है और इधर आप जानते हैं ईरान है, ठीक है। और ये आप जानते हैं ये फारस की खाड़ी है, यहाँ पे आप जानते हैं यूएई पड़ेगा, ठीक है, कुवैत, ये कुवैत पड़ेगा, ठीक है, ये सब देश यहाँ पे पड़ेंगे। और ये आप जानते हैं सऊदी अरब है, ठीक है। तो ये सारे देश हैं। और ये क्या है, ये हमारी फारस की खाड़ी है। तो याद रखिए ये जो नदी है दजला फरात नदी, कौन सी नदी, दजला फरात नदी, इराक की दो प्रमुख नदियां हैं जो दक्षिण पूर्व दिशा में बहते हुए क्या करती हैं, फारस की खाड़ी में गिरती हैं। दोस्तों देखिए जो इराक है, इसका जो ये देख रहे हैं सत अल अरब, इसका संगम क्षेत्र है। कहने का मतलब यह है कि ये दोनों नदियां हैं, यानी दजला और फरात नदी हैं, जिस स्थान में मिलती हैं, जगह जगह पर मिलती हैं, उसका नाम क्या है, सत अल अरब, इसका संगम क्षेत्र है, ठीक है दोस्तों।
यहाँ इराक का एकमात्र बंदरगाह है बसरा, अवस्थित यहीं पर है, ठीक है। और देखिए ये बहुत ही, ये नदियाँ जो है बहुत ही उपजाऊ घाटी का निर्माण करती हैं, जो मेसोपोटामिया पोटामिया के मैदान के नाम से भी क्या है, विख्यात है, ठीक है। इनका जो दोआब क्षेत्र है, ये जो दोआब क्षेत्र है इनका, तो ये क्या है, उपजाऊपन के लिए प्रसिद्ध है। और जो सत अल अरब बताया जहाँ पे इनका संगम होता है, ये खजूर उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। तो आप याद रखिए ये दजला फरात इंपॉर्टेंट नदी है, इराक की दो महत्वपूर्ण नदियाँ हैं। सत अल अरब इनका संगम क्षेत्र है, इनका एकमात्र यहाँ का जो इराक का बंदरगाह है वो बसरा अवस्थित है यहाँ पर, ठीक है। इनका दोआब क्षेत्र उपजाऊपन के लिए अपने प्रसिद्ध है। और जो सत अल जो सत अल अरब जो क्षेत्र है वो खजूर उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों समझ में आ गया होगा, चलिए आगे देखते हैं हम। ये देखिए दोस्तों एक नदी और छूट रही है यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे ये यालू नदी, यालू नदी, यालू नदी हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं दोस्तों, ठीक है, फिर भी एक बार देख लीजिए। यालू नदी, ये जो यालू नदी है, ये जो यालू नदी है उत्तरी कोरिया और चीन के मध्य प्राकृतिक सीमा बनाती है, बस इतना ही याद रखिए। और पीला सागर में क्या करती है, ये देखिए ये पीला सागर में गिरती है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम, आइए। ये देखिए दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण नदियां हैं जिन्हें हमें देखना है और जो कि क्या परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो इनमें से अभी हम देखेंगे ये जो नदियां हैं, ये देखिए ये येनिसी नदी है, देखिए येनेसी नदी, ये देखिए दोस्तों ये आपको येनेसी नदी दिख रही होगी, ये देखिए येनेसी नदी। दोस्तों जो येनेसी नदी है ये तनुआला पर्वत से निकलती है। कहाँ से निकलती है? तनुआला पर्वत से निकलती है और तनुआला पर्वत से निकलकर आर्कटिक महासागर में गिरने वाली रूस की सबसे बड़ी नदी है। और दूसरी सबसे बड़ी नदी कौन सी थी? ओब, ठीक है। तो सबसे बड़ी नदी कौन सी है रूस की? येनेसी नदी है, ठीक है। कहाँ गिरती है? आर्कटिक सागर में गिरती है। कहाँ से निकलती है? तनुआला पर्वत से निकलती है। ये भी अपने मुहाने के पास क्या करती है? दलदल का निर्माण करती है, क्योंकि सर्दी में इसका मुहाना जम जाता है और सर्दी में जब मुहाना जम जाएगा तो यहाँ क्या होता है? दलदल का निर्माण होता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट नदी को हम देख लेते हैं। ये देखना है आप आमूर नदी। दोस्तों ये भी आमूर नदी भी बहुत इंपॉर्टेंट नदी है जो रूस के सुदूर पूर्वी भाग से यह बहती है और ये आप जानते हैं ये प्रशांत महासागर में गिरती है। ये सब क्या है? प्रशांति महासागर है और ये जापान सागर वगैरह ये सब इसके पार्ट हैं, थोड़े अंग हैं, मतलब इसी के भाग हैं, ठीक है। तो हमें देखना क्या है, ये देखना है कि ये प्रशांत महासागर में गिरती है। दोस्तों याद रखिए सुगारी और उस्सारी इसकी सहायक नदियां हैं। सुगारी और उस्सारी नाम याद रखिएगा, सुगारी, सुगारी, ठीक है, और उस्सारी इंपॉर्टेंट नदियां हैं, इसलिए याद रखिए उस्सारी इसकी सहायक नदियां हैं। चलिए नेक्स्ट नदी देख लेते हैं, थोड़ा इसको क्लीन कर लेते हैं दोस्तों।
ठीक है, अमूर नदी भी आपको समझ में आ गई होगी दोस्तों। चलिए अब हम देखते हैं, ये देखिए ये इंडिगिरका नदी दोस्तों आपको दिख रही होगी, ये देखिए इंडिगिरका नदी, आइए इंडिगिरका नदी, ये देखिए इंडिगिरका नदी, इसके ही जस्ट पूर्व में आप पूर्वी साइड में देख रहे हैं कोलिमा नदी। तो हम अभी इंडिगिरका नदी की बात कर लेते हैं। ये रूस के कहाँ है, सुदूर पूर्व में बहने वाली प्रमुख नदी है। देख ही रहे हैं आप ये क्या है, आर्कटिक सागर, ठीक है, ये आर्कटिक सागर में गिरती है, आर्कटिक महासागर में गिरती है, ठीक है, ये अपने मुहाने पे दलदल का निर्माण करती है वही, क्योंकि सर्दियों में ये नदी जम जाती है। आइए कोलिमा नदी की बात कर लेते हैं। देखिए बराबर में कोलिमा नदी है इसके पूर्वी भाग में। कोलिमा श्रेणी, यहाँ कोलिमा श्रेणी है, कोलिमा श्रेणी से ये निकलती है और पूर्वी साइबेरिया सागर में गिर जाती है। पूर्वी साइबेरिया सागर वाला भाग है, पूर्वी साइबेरिया सागर में क्या होती है, कोलिमा नदी गिर जाती है। दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। आइए दोस्तों ब्रह्मपुत्रा नदी की बात कर लेते हैं। यह है ब्रह्मपुत्रा नदी, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा नदी को तो आप जानते ही हैं, ठीक है। और देखिए यह तिब्बत के चेमयुंगडुंग हिमनद से निकलती है। यहाँ जो तिब्बत है, तिब्बत के क्या चेमयुंगडुंग हिमनद से निकलती है। क्षेत्रवार इस नदी का नाम भिन्न भिन्न हो जाता है, आपको पता ही है दोस्तों। भारत में प्रवेश करने से पहले जो ये तिब्बत में है, ये सांगपो नदी के नाम से जानी जाती है, सांगपो नदी के नाम से जानी जाती है। जैसे ही आप जानते हैं ये हमारे अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो हम इसे किस नाम से जानते हैं, दिहांग नाम से जानते हैं। फिर जैसे ही यह नदी क्या करती है, असम में प्रवेश करती है दोस्तों। कहाँ पे, असम में प्रवेश करती है। असम में आप जानते हैं इसको ब्रह्मपुत्रा नदी के नाम से जाना जाने लगता है, ठीक है। और उसके बाद जमुना नाम से कहाँ, बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद इसे जमुना नाम से जाने जाना जाने लगता है, ठीक है। यह धुबरी के निकट बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहाँ इसका नाम फिर जब पद्मा नदी में मिल जाती है जमुना नदी, तो इसका पद्मा नाम से भी इसे जाना जाता है। तो गंगा नदी में मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है, आप जानते ही हैं ब्रह्मपुत्रा नदी के नदी नदी के बारे में। तो दोस्तों ये थी जितनी भी जानकारी थी ब्रह्मपुत्रा नदी के बारे में, यहीं से क्वेश्चन आते हैं, याद रखिएगा। चलिए अब सिंधु नदी के बारे में देख लेते हैं। आप देख रहे हैं सिंधु नदी दोस्तों, एक सेकंड ये देख रहे हैं आप सिंधु नदी, ठीक है। देखिए सिंधु नदी है चीन में मानसरोवर झील से निकलती है, भारत होते हुए पाकिस्तान में बहती है, पता ही है आपको। यहाँ अरब सागर है अपना, अरब सागर में क्या है, गिर जाती है और डेल्टा बनाती है। ये अपना आपको पता है दोस्तों। यह पर्वतीय जो मार्ग हैं गहरे गहरे गार्ज बनाती है। श्योक, झेलम, चेनाब, राजी, रावी, ब्यास, ठीक है, सतलज, गोमल, इसकी क्या है, सहायक नदियां हैं। इस पर मंगला बांध पाकिस्तान में बना हुआ है, जो कि फेमस बांध है, याद रखिए। मंगला बांध कहाँ बना है, सिंधु नदी पे, पाकिस्तान में बना हुआ है दोस्तों, याद रखिएगा। इस नदियों का जो, इसकी जो सहायक नदियाँ इनका क्रम याद रखिएगा, ठीक है। तो ये क्योंकि इम्पोर्टेंट है तो इसलिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आपको समझ में आ गई होगी अब सिंधु नदी भी। चलिए आगे देखते हैं।
हाई कोलिमा नदी हो गई, इंडिगिरका भी हो गई, अमूर हो गई है दोस्तों, ये नेसी भी हो गई है दोस्तों, सिंधु भी हो गई है, ब्रह्मपुत्रा भी हो गई है। बाकी जब जितनी भी आपकी जो इम्पोर्टेंट नदियाँ हैं वो सभी हो गई हैं। देखिए तुर्की में बहने वाली एक मियांडा नदी है दोस्तों, जो तुर्की में बहती है, ठीक है। तुर्की में बहने वाली एक मियांडर नदी है जो तीव्र तीव्र मोड़ने वाले मार्ग का अनुसरण करती है, ठीक है, इसलिए इसे मियांडर नदी का नाम से जानते हैं। तो क्या है, ये तुर्की में बहने वाली नदी है जो तीव्र मोड़ने वाले मार्ग का अनुसरण करती है, ठीक है। तो फिर बस याद रखिएगा जो मियांडर नदी है तुर्की में बहने वाली नदी है। बस दोस्तों चलिए हम अपने वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। दोस्तों हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें तो आपको, ताकि आपको इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक पहुंचती रहें। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।